खर्याना के चुनाव परिणाम और उज्णों में एक बार फिर बीजेपी ने है ट्रिक लगा दी है harus फिर्याना में बीजेपी लगातार तीसरी बार राज्जे में सरकार बनाने जा रही है अभी तके बीजेपी पूर बहुमत के सरकार बना सकती है एक बार फिर एक्जिट पोल के नतीजों को परिणाम और रुज़ानों ने एक खारिश कर दिया हर्याणा में खुशी मनाते कॉंग्रेस के कारे करताओं के लिए मंगलवार का दिन अच्छा नहीं रहा हाई दूसरी और जमो कश्मीर के चुनाफ भी कॉंग्रेस पार्टी के लिए बहुत ज्यादा खुशी लेकर नहीं आए है एंसी के साथ अलाइंस में पार्टी सत्ता पर काबिस होते दिख रही है लेकिन पार्टी को गड़ बंदन का फायदा है विवादो से घिरी बीजेपी कैसे खेल गई हर्याणा चुनाफ से पहले कॉंग्रेस निता राहूल गांधी ने पूर्वसीयम भुपेंदरु सिंग हुड़ा को फ्री हंड दिया हर्याणा चुनाफ में ऐसे कई मुद्दे थे जिस पर बीजेपी खेल गई लेकिन कॉंग्रेस फायदा नहीं उठा पाई वुपेंदरु सिंग हुड़ा का राजनिती खत्म हो सकता है लेकिन रणदी प्या शेलजा की मुश्किलें भी बढ़ सकती है हर्याणा में कॉंग्रेस दीसरी बार हार से ये साबित हो गया है कि हुड़ा जाट के अलावा दूसरे वर्गों को साध नहीं पाई हर्याणा विदानसबा चुनाफ को लेकर कॉंग्रेस शुरू में कॉंफिडेंट थी फिर धीरे ओवर कॉंफिडेंट होती गई ऐसे में सवाल उड़ता है कि हर्याणा में कॉंग्रेस की हार के कौन-कौन से कारण है कॉंग्रेस की हार के कारण हर्याणा में जाट आबादी को देखे तो करीब 27 फिस्ती है जहां 35-40 सीटों पर जाटों का सीधा प्रभाव माना जाता है इस बार कॉंग्रिस की कोशिश थी कि जाट फोट उसी के पास रहे लेकिन बीजेपी ने जाट लेंड में भी बढ़त बना ली कॉंग्रिस को लगा कि किसान आंदोलन और पहलवानों के आंदोलन से बीजेपी को बहुत नुकसान होगा लेकिन सब पलट गया कहीना कहीं भुपेंदर सिंगुड़ा और कुमारी शेलजा की लड़ाई का सामने आ जाना भी कॉंग्रेस के लिए घातक साबित हुआ जाट और दलित वोटों के चक्कर में कॉंग्रेस ने OBC वोट बैंक को गंभीरता से नहीं लिया और बीजेपी समय रहते चेद गई राहुल के दावो पर फिरापानी हर्याणा में इस बार कॉंग्रेस और राहुल गांधी जीत के दावे कर रहे थे सुख बुगाहट थी कि दस साल के बीजेपी शासन के बाद वहाँ पर सत्ता परिवर्तन होगा लेकिन बीजेपी यहां इतिहास रच चुकी है और तीसरी बार सरकार बनाने जा रही है बतादे कि राहुल अपनी सभाओं में कह रही थे कि बीजेपी सरकार के दिन गए और अब कॉंग्रिस की सरकार आ रही है